नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन चर्चा करेंगे REET 2021 में जो आपत्ति वाले पर्सन हैं उनमें कोर्ट में याचिका कैसे लगाएं। जिन्होंने लगा दी है उनकी ठीक है, जिन्होंने नहीं लगाई है उनकी क्या प्रोसेस रहेगी। और इसके अलावा दोस्तों ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि रिजल्ट आने के बाद क्या आपत्ति लगाई जा सकती है, बिल्कुल लगाई जा सकती है। और दोस्तों जो पहले के केस का जो निर्णय रहेगा वो बाद में जो आपत्ति लगेगी उन पर ऑटोमेटिक लागू होता जाएगा। जैसे मान के चलिए कि आपत्ति लगाई एक हज़ार बच्चों ने और उन एक हज़ार बच्चों के प्रश्न चेंज हो गए या उत्तर बढ़ गए या किसी प्रश्न में बोनस मिल गया, तो उसके बाद कोई बच्चा आपत्ति लगाता है तो उसको भी उन दो प्रश्नों में बोनस बोनस है वो दिया जाएगा। तो वो तो रूल है वो लागू होता जाएगा। अब दोस्तों आपत्ति किस तरह से लगानी है वो आपको पूरी प्रक्रिया में बता देता हूँ। मनोज मिश्रा सर ने डाली है, चलिए आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, जिनको आपत्ति लगानी है, जो नए अभ्यर्थी याचिका लगवाना चाहते हैं, उनको अपने प्रवेश पत्र की फोटोकॉपी, ओएमआर शीट, मार्कशीट की फोटोकॉपी जो रीट की ऑनलाइन हुई है जारी वो, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, वकालतनामा यानी प्रपत्र, ये दोस्तों नीचे दे रखा है सर ने टेलीग्राम पर। फिर देखिए पहले ऑनलाइन ऑब्जेक्शन लगाया है तो उसकी फ़ोटोकॉपी, अगर वो नहीं लगाया है तो आपने ऑफलाइन कार्यालय में यदि आपत्ति भेजी है तो वो, यदि नहीं है तो भी कोई बात नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपत्ति पहले लगाई हुई हो। सूचना प्रपत्र, और ये टेलीग्राम पर दोस्तों आपको दिखा दूंगा अभी सर वाले पे। फीस दोस्तों एक हज़ार रुपये रहेगी। और कब जमा करवाना है तो दोस्तों ये व्यक्तिगत रूप से जमा करवाना पड़ेगा बाई हैंड सीकर जा कर के। और फ़ोन है दोस्तों सर को अलाउ नहीं है करना। अब देखिए आगे दिखा देता हूँ मैं, ये वकालतनामा है दोस्तों जो पूरा भर करके और नीचे साइन करने हैं। ये पूरा प्रपत्र है, ये आपको भरना है दोस्तों, ऐसे कैसे मतलब लिख कर, हाथ से लिख कर सर को भेजना है ताकि सर है वो अपने पास पूरा रिकॉर्ड रख सके। अभ्यर्थी का नाम, <coughs> पिता का नाम, माता का नाम, संपूर्ण पता, मोबाइल नंबर, ये पूरा आपको भरना है। भाषा फर्स्ट कौन सी है, भाषा सेकंड कौन सी है, आपका सब्जेक्ट कौन सा बन रहा है, बुकलेट नंबर कौन सी है, सीरीज कौन सा है, ओएमआर शीट कौन सी है, और जिन प्रश्नों पर आपत्ति लगाना चाहते हैं उनका विवरण देना दोस्तों आपको। फिर प्रवेश पत्र की फोटोकॉपी, ओएमआर शीट की जो आपकी कार्बन कॉपी है उसकी फोटोकॉपी, आधार कार्ड की फोटोकॉपी देनी है। अब देखिए याचिकाकर्ता दोस्तों के बारे में पूरी चीज़ बताई है सर को, सर ने कि उसको खुद को आना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ हल्फनामे पे उसको साइन करने हैं, सीकर जाना पड़ेगा। और नीचे देखिए कोर्ट में रिट कौन कौन लगा सकता है या अगर नहीं लगाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, कोर्ट में रिट कभी भी लगाई जा सकती है, इसकी कोई अंतिम तिथि नहीं है। रिजल्ट आने के बाद भी लगाई जा सकती है, कट ऑफ आने के बाद भी लगाई जा सकती है। अब देखिए रिट दायर हो जाने का मतलब यह नहीं है कि Answer key में निश्चित बदलाव होगा।
तो ये कोई ज़रूरी नहीं है। कोर्ट द्वारा भी एक विषय विशेषज्ञ की कमेटी गठन करेगा और मतलब की जा सकती है और वह कमेटी जो निर्णय लेगी उसी के आधार पर कोर्ट का निर्णय आ सकता है, ठीक है। फिर देखिए, यदि कोई अभ्यर्थी संभावित कट ऑफ की सीमा से ऊपर आ रहे हैं तो उनको रिट लगाने की ज़रूरत नहीं है। कट ऑफ जारी होने के बाद भी रिट लगाई जा सकती है। और यदि कोर्ट द्वारा इस संबंध में कोई फैसला सुना दिया जाता है तो उसके बाद भी रिट दायर करने वाले पर वही फैसला लागू होगा। मान के चलिए किसी बच्चे के चार प्रश्नों का या छह प्रश्नों का फ़ायदा हो गया कोर्ट में जाने की वजह से। अब कोई बच्चा बाद में ऐसे सोचता है कि मेरे भी पाँच छः का फ़ायदा हो जाता तो वो यदि बाद में कोर्ट में जाएगा तो उसको भी उनका फ़ायदा मिलेगा। जो पहले वाला छात्र है जिसने लगाई थी याचिका, उसका फैसला उस पर डिटो लागू हो जाएगा। तो ये संपूर्ण जानकारी है दोस्तों, और सर का टेलीग्राम आपको दिखा देता हूँ मैं। ये टेलीग्राम है दोस्तों, मनोज मिश्रा परिष्कार सीकर नाम से, यहाँ आपको दोस्तों मिल जाएगा। और बिल्कुल विश्वसनीय सर है दोस्तों, कोई धोखाधड़ी नहीं होगी आपके साथ। तो ये पूरी दोस्तों इन्फॉर्मेशन है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि हम किस तरह से याचिका लगाएँ या किस तरह से आगे की हमें प्रोसेस करनी चाहिए, तो ये मैंने पूरी प्रोसेस आपको बता दी है।